ओगाइज, вेलकम टो मैं चैनल, मैं काजल कोकिंग आज मैं असवाइब आज वाले केंक प्राइब पनाने वाला है की वाला थो उसके लिए हम घर पे लिए ठेक बना लिये तो इसके लिए दो अंडे दो अंडे ले लिए हैं मैदा है तेल है रिफाइन तेल है इधर दूद लिए हैं इधर चीनी को हम मैंने पेस्ट कर लिया है इधर बेकिंग पाउडर है तेक बॉल में हम अंडे को तोर ले रहा है अजित कर दो दो हम अजित कर दो दो है तो हम अजित तरिके से मिला लेंगे इसमें तेल को भी डाल देंगे इसमें हम चीनी को त्वाथरा करके मिलाइंगे त्वाथरा करके मिलाइंगे त्वाथरा करके मिलाइए का नहीं तो यह वह गाट फट जाएगी अंदर से चीनी में इसमें तुम इनी से चीनी कैसे मिला लिया है अब इसमें हम फट रखके मेलाइंगे त्वाथरा करके मेलाइए और देंगे त्वाथरा करके मेलाइए दालेंगे पाहल का दूद भी डालेंगे इसमें अब एक्निसोड़ा को भी मिलानेंगे इसमें ज्यादा मन्त देजिएगा जितना बनाईएगा उसी इनुसार से लिजिएगा यहाफ टी स्पून लिया है पेक्निसोड़ा को अब इसे हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे तो देखिए इसमें अच्छी तरीके से मिला लिए हूं अब इसे हम दुसरे बाल में रख दे रहे हैं इस बाल में मैं नीचे केले के पत्र रखे हैं ऑ इसमें ठोड़ा से त्ले लाग आका लीए ंक पास केले के पत्र आप प्यापर भी रख सकते हैं अब इसमें अपनीज़ा ठाल देंगे अब हम इसे ग्यास के तरफ चल रहे हैं तो मैंने कराई चला लिया है इसमें मैंने बाली ले लिया है आपके पास बाली नहीं तब नमक भी डाल सकते हैं अगर नमक भी नहीं है तो आप ऐसे ही इस तरह के स्टेंड लेकर स्टेंड रख लीजेगे इस तरह किसे इस तरीके से रख देंगे हम इसे इस तरीके से ढख देंगे ढख कर पंद्र मिनट बाद हम देखेंगे वह भी लो मीडियम पर ही गैस को रखिएगा पंद्र मिनट बाद हम देखेंगे इसे दस से पंद्र मिनट मेरा हो चुका है हम इसे खोल के देख ले रहे हैं अब इसे हम चेक कर ले रहे हैं यह मेरा रेडियो हुआ या नहीं हुआ है तो चाकु इसके अंदर हम ढुकाएंगे देखेंगे चाकु में थोड़ा भी लगा नहीं है इसका मतले मेरा केक रेडियो हो चुका है तब इसे हम ठंडा होने दे ठंडा होने के बाद हम इसे आप सब को सब करकी दिखाएंगे मैंने एक फ्लेट ले लिया है और इसके ऊपर हम इसे डाल देंगे यह देखें केक मेरा बनके रेडियो हो चुका है कितने स्पंजी है कि अचे प्लेट यह देखें कि इसे उचेए तक मेरा बनके रेडियो हो चुका है आ यहीं हम प्लेट की देखा देरा तकाओ अच्छे कि यह देखिए केक मेरा बनके पुर्य रेडी हो चुका है अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो आप भी बना कर खायेगा आपको भी अच्छा लगा ता भी बना कर खायेगा जरूर ऐस तरह से बहुत ही टेस्टी बना है अगर मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा कमेंट करको जरूर बोते हैगा कि आपको ये केक कैसा लाक क्खाने में अब मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर देजिएगा और सेयर कीजिएगा मेरे वीडियो को फीर हम 25 दिसमार आने वाला है, घर पर आसानी तरीक से बन भी जाता है, चलिए हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई रिस्पी के साथ,